हेलो फ्रेंट्स वल्कम बैक तू माई चैनल कोक विट नजराना नवाब और आज मैं आप लोगों के लिए लेक्या यह कोफता रेसेपी जिसे खाके आप अपनी उंगलियां चाटने पे मजबूर हो जाएंगे आपकी कोफता एकदम खस्ती बनेंगे इसे बनानी के लिए मैंने छे प्याज लिया है प्याज का साइज आप यहां पे देख सकते हैं सबसे पहले मसाला तयार करने के लिए एक चमच धनिया आधा चमच गोल की आधा चमच जीरा लेंगे और चार छोटी इलाइची लेंगे दो बड़ी इलाइची लेंगे एक दालचीनी का तुकड़ा लेंगे तीन लैसन की पोटली लेंगे और आधा इंच आतरक लेंगे लेसन की सारी कलियों को अलग-अलग कर लेंगे और सारे मसालों को जार में डाल देंगे फिर जार के मसाले में एक चमच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे एक चमच हल्दी का पाउडर डालेंगे थोड़ा सा पानी डालेंगे और स्मूध पेस्ट तयार कर लेंगे यहां पर आप मसाले के टेक्षिर देख सकते हैं एकड़म बारीग है प्यास को आपको एकड़म बारीग काट लेना है यहां पर आप देख सकते हैं कितना थेन उसका slice रहे गा छे प्यास लीन है और प्यास का size मैंने आपको दिखा दिया था कड़ाई में 200 ml refined oil लेंगे आप चाहे तो सर्सो का भी तेल ले सकते हो और जो प्यास बारी कटा था उसे डालेंगे light golden color आने तक बिरिस्ता को चलाते हुए पकाएं बिरिस्ता में जल्दी color पकड़े इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि प्यास का पानी जल्दी सूख जाए बिरिस्ता तयार होने में बहुत जादा time लगता है इसे चलाते रहना होता है और चलाने की वज़े से हाथ में दर्द हो जाता है तेल भी बहुत जादा observe कर लेता है तो इस problem का एक solution मैंने निकाल लिया है बिना तेल के बिरिस्ता कैसे तयार करें इसके लिए आप मेरे channel visit करें और बिना तेल के बिरिस्ता कैसे तयार करें वो वीडियो देखें और यहाँ पर आप देख सकते हैं light golden brown color हो चुका है बिरिस्ता का तो बिरिस्ता निकाल लेंगे और थोड़ा सा तेल इससे मुझे कम करना है तो तेल कम करने के बाद जो मसाला तयार किया था वो डालेंगे दखने लगे तो flame को low कर दीजिए गौर लिट से cover करके उसे तेल छोड़ने तक पकाना है अगर आप मटन से बना रहे तो भी सेम प्रोसेस रहेगा लेकिन यहाँ पर मैं एक केजी चिकन ले रही हूँ 18-20 दाने काली मिर्च, दो छोटी लाईची, एक बड़ी लाईची, एक दालचीनी का तुकड़ा, अधा चमच जीरा, अधा चमच पुस्त दाना, तीन सुखी वी लाल मिर्च, 6-8 लेसन की कली, तीन मुठी मुना वचना, एक मुठी कटा हुआ गरी सारे मसालो को जार में डालके, एक बार सूखा दरदरा चला लेंगे, उसके बाद थोड़ा पानी अड़ करके, फिर से इसे ब्लेंड करेंगे, ताकि पेस्ट एक दम बारीक बने मसाला कम होने की वज़े से बारीक नहीं हो रहा था इसलिए मसाले वाले जार में ही चिकन डाल के एक बर ब्लेंड कर लेंगे ताकि मसाला भी अच्छी तरह से बारीक पिस जाए चिकन अच्छे से पिस चुका है और मसाला भी अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है सारे मिश्रन को एक बावल में निकाल लेंगे इतने तेर में मसाले में तेल पी छोड़ चुका था यहां पर देख सकते हैं मसाला अच्छी तरह से तेल छोड़ चुका है और मैं नमक डालना भूल गई थी इसलिए आप एक चमच नमक डाल रही हूं और उसे डाल के अच्छी मिर्च डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे चिकन को मिक्स करने के टाइम पर इस बात का ध्यान रखे आपको छोड़ी-छोड़ी हट्टिया मिल सकते हैं या फिर नस मिल सकते हैं तो उसको निकाल दीजिएगा फिर कोफते बनाने से पहले हाथ में तेल लगा ल जिस पिसाइस के आपके कोफते बनाने उतना ही मिश्रन लीजिएगा और अच्छे से गोला बना लीजिएगा और इस बात का ध्यान रखे कि कोई भी क्रैक्स ना पड़े कोफते के अंदर मसाले डालने से कोफता खस्ता बनते हैं और बहुती ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी लगते हैं कोफते में बेसिकली सत्तू ही डाला जाता है लेकिन सत्तू अगर ना हो तो आप भूना वच्छना यूज़ कर सकते हैं इसी तरह से सारे कोफते बना के तयार कर लिए और आप यहाँ पर मसाला देख सकते हैं मसाला अच्छी तरह से भून भी चुका है और तेल छोड़ चुका है एक पर मसाले को चला लीजेगा और ये भी चेक कर लीजेगा तले पे लगा तो नहीं फिर सारे कोफ़ते को मसाले के उपर बैठा दीजिएगा इस स्टेज पे कोफ़ते को चलाना बिल्कुल भी नहीं है और लो फ्लेम पे रखेगा ताकि मसाला नीचे से लगे ना लेट से कवर करके 6-7 मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे 6-7 मिनट के बाद आप देखेंगे कि इसका कलर वाइट हो चुका है इसका मतलब ये कि मसाले की आच में ये पक चुका है अब इसे चला सकते हैं अची थरह से मिक्स कर लीजिएगा फिर इसे और 5 मिनट ढग के पकाएंगे और 5 मिनट के बाद आप चाहें तो इस तरह से इंचोई कर सकते हैं या फिर ग्रेवी को थोड़ा पतला करना हो तो कर लीजिएगा यहाँ पर मैंने आदर ग्लास पानी डाले और बॉइल आने का वेट कर रही हूँ जब इसमें बॉइल आने लगेगा तो इसे एक दो हाँ चला लेंगे इस टाइम पर भी फ्लेम लो रखेंगे और देख सकते हैं अच्छे से बॉइल आ रहा है और गैस का फ्लेम आफ कर देंगे गैस का flame off करने के बाद इसमें धन्या की पत्ती डालेंगे और आप देख सकते हैं हमारा कुफता ready हो चुका है तो इसे serve कर लेंगे रोटी या चावल जिसके साथ भी serve करना चाहते हैं करें और मज़े से enjoy करें इसे बहुत ही मज़ेदार recipe है एक पर बना के जरू ट्राइ करें मुझे उमीद है कि आपको यह recipe बहुत ही जादा पसंद आएगी अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी तो वीडियो को like कर दीजेगा चैनल पर नहीं हो तो subscribe कर दीजेगा बेल आइकन प्रेस कर लिजेगा ताकि आपको next वीडियो की notification सबसे पहले मिल जाए texture और color देखके तो आपको recipe समझ में आई गई होगी बहुत अच्छी recipe है आप इसे बना के जरूर से try करिएगा एक दो बात को का ध्यान रखिएगा मसाले को time दीजेगा पकने का और जब मसाले में कोफटा बैठाएंगे तो कोफटा पानी छोड़ेगा और वो थोड़ा shrink होगा उस time पे कोफटे में ना तो पानी डालना है और ना ही कोफटे को चलाना है और low flame पे पकाईएगा और कोफटा देख सकते हैं कितना easily तूट रहा है अगर कोफटे में तेल ना छोड़े तो तेल गर्म करने के बाद लाल मीच पाउडर डाल के अच्छे से mix करके कोफटे के उपर डाल दीजेगा बना के जरूर खाईए क्योंकि homemade is best थांक्यू अला अफिस